सो हाय एवरीवन, मेरा नाम है ShashwatTiwari और आज की वीडियो में हम बात करने वाले Constructor Calling की। तो ये object oriented programming की पूरी सीरीज़ आउट हो चुकी है। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो जाके पुरानी और नई वीडियोस भी चेकआउट कर लो, because सारी वीडियोस मैंने एक साथ ही डाल दी हैं सीरीज़ की, ठीक है। सो बिना कोई टाइम इसके आज के lecture स्टार्ट करते हैं। ऑलराइट, तो हमने इनहेरिटेंस के बारे में पुरानी वीडियो में पढ़ लिया था, अगर आपको नहीं पता तो आप देख सकते हो उसे। सो Constructor Calling क्या होती है, देखो बड़ा सिंपल सा आइडिया है। जब भी आप एक class बनाते हो तो अगर आप उसमें कंस्ट्रक्टर असाइन नहीं कर रहे हो तो उसे एक डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर ऑटोमेटिकली मिल जाता है। ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। बट क्या होता है कि लेट्स से यहाँ पे uh, दो क्लासेस हैं, ए और बी, ठीक है, एंड ये इनहेरिटेंस में मतलब बी इज एक्सटेंडिंग ए। अगर आप ए का ऑब्जेक्ट बनाओगे, ठीक है, ए का ऑब्जेक्ट बनाओगे तो क्या होगा, खाली ए का कंस्ट्रक्टर कॉल होगा। बट अगर आप किसी चाइल्ड क्लास का ऑब्जेक्ट बनाते हो, ठीक है, जब भी आप किसी चाइल्ड क्लास का ऑब्जेक्ट बनाते हो तो उसका कंस्ट्रक्टर एज वेल एज उसके पेरेंट का कंस्ट्रक्टर कॉल होता है। बट किस ऑर्डर में, ये चलता है हमेशा टॉप टू डाउन, ठीक है। कहने का क्या मतलब है कि सबसे पहले जब भी आप एक चाइल्ड क्लास का ऑब्जेक्ट बनाओगे, सबसे पहले पेरेंट का कंस्ट्रक्टर कॉल होता है, ठीक है। तो parent constructor is called, then child constructor is called, ठीक है। ये सिंपल सी चीज़ आपको बहुत ज़्यादा ध्यान में रखनी है। अब अगर हमें क्या करना होता है, हमें सपोज करते हैं इसके डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर में से हमें इसका पैरामीटराइज कंस्ट्रक्टर कॉल करना होता है, तो हम क्या यूज़ करते हैं, मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ, सुपर कीवर्ड, ठीक है, सुपर कीवर्ड। तो ये यूज़ करके आप ये चीज़ ईजिली अचीव कर सकते हो। सो I hope आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि Constructor Calling कैसे चलती है। सिमिलरली कंस्ट्रक्टर चेनिंग एक कॉन्सेप्ट होता है जो कि हम बात कर चुके हैं कि एक नॉर्मल कंस्ट्रक्टर होगा, ठीक है, आप उसके थ्रू पैरामीटराइज कॉल कर सकते हो। इनके कई सारे रूल्स हैं, कैसे कॉल करना है, क्या कॉल करना है, ठीक है। एंड यहाँ पे ए नहीं लिखते, यहाँ पे दिस लगाते हैं। ऑलराइट, सो ये आप मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ, ये आप देख लेना। बट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, ये अंडरस्टैंड करना कि ऑर्डर क्या होता है, ठीक है। सो अब हम कुछ क्वेश्चंस देखते हैं जिससे कि आपको क्लियर हो जाएगा कि ऑर्डर क्या होता है। तो ये पहला क्वेश्चन, ठीक है, यहाँ पे मैंने क्या किया है, एक क्लास ए बनाई है और एक क्लास बी बनाई है, ठीक है। यहाँ दो सिनेरियोज हैं, पहले आपने ए का ऑब्जेक्ट बनाया और then आपने बी का ऑब्जेक्ट बनाया। एंड ये एरो क्या बताती है कि जिस तरफ आपका टेल होगा, ठीक है, वो क्या होगी, चाइल्ड क्लास होगी, और जिस तरफ आपका हेड होगा क्या होगी, पेरेंट क्लास होगी। तो ये पेरेंट है, ये चाइल्ड है, ठीक है। सो अब अगर मैंने ये कॉल किया A is equal to new A, तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, यहाँ पे खाली ए का कंस्ट्रक्टर कॉल होगा, ठीक है। यहाँ पे किस ऑर्डर में होगा, पहले ए का कंस्ट्रक्टर कॉल होगा, देन बी का कंस्ट्रक्टर कॉल होगा, ठीक है। बड़ा सिंपल कॉन्सेप्ट है ये, आपको अब समझ में आ जाना चाहिए। नेक्स्ट चलते हैं यहाँ पे। सो यहाँ क्या होगा, जब मैंने ए कॉल किया तो खाली ए का कंस्ट्रक्टर कॉल होगा, ठीक है। जब मैंने बी के लिए कॉल किया तो पहले ए का होगा देन बी का होगा, सी का नहीं होगा, ध्यान रखना, क्योंकि सी एक अलग हायरार्की में, देखो अलग है, राइट। सी और बी का कोई रिलेशन नहीं है। हाँ, दोनों ए को एक्सटेंड कर रहे हैं बट आपस में कोई रिलेशन नहीं है। जब मैंने सी का ऑब्जेक्ट बनाया तो क्या होगा, सबसे पहले ए का ऑब्जेक्ट कॉल होगा एंड देन सी का, ठीक है। सो ये ऑर्डर बड़ा इंपॉर्टेंट है। थर्ड पॉइंट पे चलते हैं। तो जैसे यहाँ पे है, अब मैंने क्या किया, मैंने सी का ऑब्जेक्ट बनाया तो सी के केस में क्या लाइन जा रही है, जा रही है, ठीक है। तो पहले ए होगा देन सी होगा, करेक्ट। डी के केस में क्या होगा, अब डी के केस में आप देखो यहाँ एंड यहाँ, ठीक है। तो सबसे पहले क्या होगा इस केस में, डी के केस में ए का कॉल होगा, देन बी का, देन डी का, ठीक है। तो ये आप देख रहे हो इसे कंस्ट्रक्टर की कॉलिंग कैसे हो रही है। तो कई बारी आपके एमसीक्यूज में क्वेश्चन आ जाता है, आपको अलग-अलग क्लासेस दे देंगे, तो आपको क्या पता करना है कि जो चाइल्ड टू पेरेंट नहीं जाना है, हमें पेरेंट टू चाइल्ड आना है, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे सी और ए के बीच में ही खाली रिलेशन था, तो हम ए टू सी आए, हम इधर नहीं गए, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको थोड़ी ध्यान रखनी होंगी, ये ट्रिकी पार्ट है जो एमसीक्यूज में कंपनियां पूछती हैं। ऑल राइट, तो आई होप आपको इसमें तो कोई दिक्कत नहीं होगी कि भाई कंस्ट्रक्टर की कॉलिंग कैसे होती है, राइट। एंड अब बात करते हैं एक और कॉन्सेप्ट की जिसे मैं ऑलरेडी आपको पढ़ा चुका हूँ, ठीक है। तो आपको ये टेबल याद होगी, मैंने ऑलरेडी काफ़ी पहले पढ़ाई थी, बट मैंने आपको कहा था कि जब हम मूव्स करेंगे तो इसे और अच्छे से डिस्कस करेंगे। Okay, so now let's talk about access specifiers. तो access specifiers क्या होते हैं बेसिकली, ये मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ। तो क्या होता है कि डिफरेंट डिफरेंट specifiers होते हैं हमारे पास चार तरीके के, और ये डिसाइड करते हैं कि कौन कब कहाँ किसे एक्सेस कर सकता है, दैट्स इट, ठीक है। तो मैंने आपको जब ये पढ़ाया था तो मैंने कहा था कि जब हम object oriented programming पढ़ेंगे तो इसमें कई सारे और कॉन्सेप्ट आते हैं, ठीक है। तो सिंपल सा मतलब है, प्राइवेट मतलब क्या होगा कि वो with in the class accessible होगा और कहीं एक्सेसिबल नहीं होगा। डिफ़ॉल्ट का मतलब क्या होता है, डिफ़ॉल्ट का मतलब होता है विद इन पैकेज एक्सेसिबल होगा, ठीक है। अब पैकेज में आपकी विद इन क्लास हो सकता है, इनहेरिटेंस फॉलो कर सकता है, नहीं कर सकता है, बट वो विद इन पैकेज एक्सेसिबल है। जब आपने किसी चीज़ को प्रोटेक्टेड बना दिया, ठीक है, इसका मतलब वो विद इन क्लास तो है ही, विद इन पैकेज तो है ही, वो दूसरे पैकेज में भी एक्सेसिबल है, बट कैसे, सब पैकेजेस होने, मतलब सब क्लासेस होनी चाहिए, सॉरी, ठीक है, यानी कि it should be a child of some other class in some other package. अब एग्जाम्पल देखेंगे then you will get to know. Next is public, ठीक है। तो पब्लिक मीन्स मतलब होता है कि सब कुछ खुल्लम खुल्ला करना है। यहाँ पे आपका विद इन क्लास हो जाएगा, विद इन पैकेज हो जाएगा, अक्रॉस पैकेज हो जाएगा, ठीक है। तो सारी चीज़ें यहाँ पे पॉसिबल हैं। अब देखते हैं इसका मतलब क्या है। देखो, अम, जैसे मैंने क्या किया, मैंने एक पैकेज बनाया पी वन, ठीक है, इसके अंदर एक क्लास बनाई ए और एक क्लास बनाई B, whereas B is extending A, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे एक मेथड बनाया प्राइवेट, ठीक है, प्राइवेट डिस्प्ले, ठीक है, डिस्प्ले नाम का एक मेथड बना दिया। Can B access this method? No. क्यों? क्योंकि प्राइवेट है, प्राइवेट विद इन क्लास ही एक्सेसिबल होगा। तो ए के अंदर आप जो मेन मेथड लिखते हो वहां पे जो ऑब्जेक्ट बनाओगे उसके थ्रू आप इसे एक्सेस कर सकते हो, या फिर ए के अंदर अगर कोई और मेथड है तो वो इसे कॉल कर सकता है, ठीक है। सो बेसिकली एक क्लास के अंदर अगर आप कुछ भी कर रहे हो तो आप प्राइवेट चीज़ें एक्सेस कर सकते हो। जैसे ही आप बाहर आ गई, इवन आप ऑब्जेक्ट बनाना चाहो तो भी ऑब्जेक्ट के थ्रू भी आप एक्सेस नहीं कर सकते। कहने का क्या मतलब है, लेट्स से आपने बी के क्लास में, ठीक है, मेन मेथड बना दिया, मेन मेथड, और यहाँ आपने लिख दिया A A is equal to new A, ठीक है।
तो अब अगर आप यहाँ से कॉल करो a dot display, so this will give you an compile time error, ठीक है। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि ये जो मेथड है ये प्राइवेट है, it can be only accessible within this a class, ठीक है। समझ में आया कॉन्सेप्ट? अब नेक्स्ट केस देखते हैं। लेट्स से अभी भी पैकेज क्या है, पी वन है, ए बी सी तीन क्लास है, whereas B is extending A और सी किसी को एक्सटेंड नहीं कर रहा, ठीक है। अब यहाँ पे एक मैंने मेथड बना दिया डिस्प्ले। अब डिस्प्ले पे मैंने कोई भी ऐसे specifier नहीं डाला, तो जब आप कोई भी मेंशन नहीं करते तो क्या हो जाता है, डिफ़ॉल्ट हो जाता है, ठीक है। तो अब क्या होगा, आप सी के मेन मेथड से भी इसे कॉल लगा सकते हो, बी के मेन मेथड से भी इसे कॉल लगा सकते हो। देख रहे हो, इनहेरिटेंस हो या ना हो आप इसे कॉल लगा सकते हो। क्यों? क्योंकि ये तीनों क्या है, पी वन पैकेज के अंदर है। सो कोई भी चीज़ अगर डिफ़ॉल्ट है तो with in the package accessible है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। अब मैंने बना दिया यहाँ पे पी टू और यहाँ लगा दिया डी, ठीक है। अब क्या डी के मेन मेथड से मैं ये वाला डिस्प्ले कॉल कर सकता था जो कि प्रोटेक्टेड था? बिल्कुल नहीं कॉल कर सकता। क्यों? क्योंकि विद इन पैकेज होना चाहिए, क्रॉस पैकेज आपका डिफॉल्ट नहीं चलेगा। नाउ लेट्स से मैंने इसे डिफॉल्ट से क्या किया, प्रोटेक्टेड बना दिया। So it will be P R means protected display, ठीक है। कीवर्ड आपके यही होंगे, ये जो यहाँ पे लिखे हैं, ठीक है, पी आर मैंने शॉर्ट फॉर्म लिखा है। सो ये डिस्प्ले मेथड, अब अगर मैं ए के थ्रू कॉल करूँ, ए के ऑब्जेक्ट के थ्रू या within the, within the class, so this will be accessible, within the class चलेगा। मैं बी से कॉल कर रहा हूँ क्योंकि बी एक्सटेंड्स ए, ठीक है, यहाँ पे बी एक्सटेंड्स ए, ये इनहेरिटेंस में है, तो बी कैन ऑल्सो कॉल, ठीक है, sub class can definitely call. अब ऐसा भी हो सकता है कि सी है, सी बी को एक्सटेंड कर रहा है, तो सी भी इस फंक्शन को एक्सेस कर सकता है, ठीक है, बिकॉज ये तीनों इनहेरिटेंस में ना, इस समय ए बी को कर रहा है, बी सी को कर रहा है, तो बेसिकली ऐसी हायरार्की चल रही है। तो कुछ भी यहाँ पे प्रोटेक्टेड है that can be accessible here also, here also, ठीक है, समझ में आया। And can we access it in C, ठीक है, तो आप देखो C is not a sub class, या सी किस, किसी भी एंगल से इनहेरिटेंस में नहीं है ए के साथ, या फिर बी के थ्रू भी नहीं है, ठीक है, तो C can not access this method, correct. And protected का क्या मतलब है कि आप अक्रॉस पैकेज भी जा सकते हो अगर यहाँ पे ई और एक आ जाए, ठीक है, and E extends A, E extends A, ये पी टू पैकेज में है, ठीक है, दूसरा पैकेज ही है, तो क्या डी एक्सेस कर सकता है इस मेथड को, डिस्प्ले को? बिल्कुल नहीं। क्यों? क्योंकि D is not a sub class of A, but E is a sub class of A, तो ई कैन एक्सेस, ठीक है, हम लिख सकते हैं ई डॉट डिस्प्ले, ठीक है। सो ये टेबल का मतलब आई होप अब आपको समझ में आ रहा होगा। और जब लास्टली मैंने कोई भी चीज़ पब्लिक बना दी, ठीक है, जैसे ही मैंने कोई भी चीज़ पब्लिक बनाई, that can be accessible from anywhere, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे ये इनहेरिटेंस डाल दी, यहाँ पे कोई इनहेरिटेंस नहीं है, पी टू में डी है, ई है, यहाँ पे कोई इनहेरिटेंस नहीं, यहाँ पे कोई इनहेरिटेंस नहीं। मैंने एक क्लास बनाई, इसके अंदर एक मेथड बना दी display, that is public. Can B access it? Definitely. Can C access it? Definitely. Can D access it? Definitely. Can E access it? Definitely. So कुछ भी पब्लिक है तो you can easily access. Now tricky part, ये तो मैंने आपको बेसिक समझा दिए, ट्रिकी पार्ट जो इंटरव्यू में पूछा जाता है, I am giving you a situation, ठीक है, एंड आप मुझे बताओ कि इसमें क्या होगा। यहाँ पे P1 है, P2 है। मैंने क्या किया, मैंने एक class बनाई A, ठीक है, मेरे सिंटैक्स ध्यान रखना, class बनाई A, okay, इसमें एक मेथड बनाया public public display, okay, and यहाँ पे मैंने कुछ भी प्रिंट कर दिया। अब मैंने P2 में, पैकेज 2 में एक class बनाई B, ठीक है, एंड मैंने कॉल लगा दी यहाँ पे, इसके मेन मेथड से, मेन मेथड से मैंने कॉल लगा दी कि a का object a is equal to new, ठीक है, a, and आप एंड आप अज्यूम कर सकते हो कि मैंने यहाँ पे पैकेज इंपोर्ट कर लिया है। Then and अगर आपको पैकेज इंपोर्ट नहीं पता प्लीज़ पुरानी वीडियो देख लो, a dot display, ठीक है। क्या ये चलेगा? ठीक है, आप देखो मेन मेथड तो हमेशा पब्लिक होता है, कोई दिक्कत नहीं है, डिस्प्ले मेथड पब्लिक है आपका। सो क्या ये चलेगा? कमेंट करो फटाक से, आप कमेंट करो एंड then हम इसको डिस्कस करेंगे। ऑलराइट, तो अगर आपने कमेंट किया होगा तो एक चीज़ मैंने आपको स्टार्टिंग में पढ़ाई थी, स्टार्टिंग के लेक्चर्स में, कि जो भी आपका access specifier होता है वो आपके एट्रीब्यूट्स पे भी वैलिड होता है, मेथड्स पे भी होता है एंड इवन क्लासेस पे भी होता है। क्या ये class पब्लिक है? नहीं, मैंने यहाँ पे कोई specifier नहीं लगाया, यानी क्या होगी, डिफ़ॉल्ट हो गई। तो अगर कोई class डिफ़ॉल्ट है यानी कि वो विद इन पैकेज एक्सेसिबल है, ठीक है, तो अब P2 से जब आप ढूंढोगे तो आपको A ही नहीं मिलेगा, तो आपको यहीं पे क्या आ जाएगा, कंपाइल टाइम एरर। तो अब ये मेथड जितना भी पब्लिक हो जाए, जब मैं इसके ऑब्जेक्ट को ही नहीं पकड़ सकता तो मैं इस मेथड तक कैसे पहुंचूंगा, I can not reach there, right. So यहाँ पे इशू क्या आ गया, यहाँ पे इशू बड़ा सिंपल है कि आप इसे नहीं कर सकते, this will give you a compile time error. अब इसे सॉल्व करने का क्या तरीका है, आप इस class को क्या बना दो, पब्लिक, ठीक है, डन, समझ में आया। तो आपको access specifier दो तरीके से देखने हैं, ठीक है। रूल्स अगेन सेम है, रूल्स में कोई चेंज नहीं है, रूल यही रहेंगे आपके। पहले आप देखो can this class be accessible, अगर class एक्सेसिबल है तो can this method be accessible, ठीक है, बड़ा सिंपल कॉन्सेप्ट है। तो मैं यहाँ पे आपके लिए रूल लिख देता हूँ, ठीक है, इसे आप नोट कर लो। Number one, is this class accessible, ठीक है, मैं शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूँ, क्या ये class एक्सेसिबल है, आपको क्वेश्चन करना है। सेकंड, अगर एक्सेसिबल है, if yes, ठीक है, मैं लिखता हूँ यहाँ पे if yes that class is accessible, then check, ठीक है, access specifier of methods, ठीक है। ये दो ट्रिक्स आप याद रखो, आपका सारा काम हो जाएगा, कुछ नहीं अटकेगा। कोई भी इंटरव्यूअर कितना भी घुमा के पूछ ले, आप ये दो चीज़ें अगर आपको पता है तो you can easily answer any question around this topic, ठीक है। And now can we make a constructor private, ठीक है, क्या कंस्ट्रक्टर्स, क्या कंस्ट्रक्टर्स प्राइवेट हो सकते हैं?
तो यस, इसका आंसर क्या है? यस। एंड ऐसा किस केस में यूजफुल होता है? ऐसा उस केस में यूजफुल होता है जब एक मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, जब आपके पास मल्टीपल let's say A class का नाम था तो आपके पास ए एक कंस्ट्रक्टर है और ए विद टू पैरामीटर्स दो कंस्ट्रक्टर है, ठीक है। अब आप चाहते हो कि ये वाले में कुछ आप इनिट करो, यानी कि कुछ डिफ़ॉल्ट चीज़ें डालो जो बाहर वाले चेंज कभी ना कर पाएँ, ठीक है। एंड यहाँ पे जो आपने ए बी दिया है उसका कुछ अलग यूज़ केस है, मतलब वो इन जैसे let's say आपके पास पांच चीज़ें हैं, ठीक है। डी बी कॉल समझ लेते हैं, सबसे बेहतरीन एग्जांपल होता है। डेटाबेस में आप क्या क्या डालते हो? आप आईपी डालते हो, राइट, आप पोर्ट डालते हो, देन आप आईडी डालते हो, देन आप पासवर्ड डालते हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप डालते हो। I am giving you just an example. तो आईपी एंड पोर्ट यूजुअली क्या होता है? फिक्स होता है। अब ऑब्वियसली आप क्लाउड पे वर्क करोगे तो दिस कैन बी वेरिंग. आप काफ़ी बार हम क्या करते हैं कि कॉन्फ़िगरेशन से रीड करते हैं, ऐसा कुछ करते हैं, बट यूजुअली क्या होता है कि let's say these two are fixed. अब चेंजिंग पैरामीटर्स क्या हैं? आपके आईडी पासवर्ड या यूजर नेम पासवर्ड जो भी आप कह लो, तो आप क्या करोगे, एक डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर लिखोगे एंड इसे प्राइवेट बना दोगे। आप यहाँ आईपी एंड पोर्ट सेट कर दोगे, ठीक है, कि यहाँ पे भाई आईपी एंड पोर्ट सेट हो चुका है, अब इसे बाहर से कोई भी चेंज नहीं कर पाएगा। अब जब मुझे डीबी का एक्सेस चाहिए तो मैं इस वाले कंस्ट्रक्टर को कॉल करूंगा और इसमें सिंपल सा हमारा आईडी एंड पासवर्ड भेजूंगा, ठीक है। तो आईडी पासवर्ड अगर मैच करेगा तो कॉल मतलब ऑब्जेक्ट क्रिएट हो जाएगा, नहीं होगा तो कुछ हम एक्सेप्शन फेंकेंगे। सो बेसिकली वो हमारी टेक्निक पे डिपेंड करता है, बट इतनी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी कि कहाँ पे हम इसे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो हम ए को क्या बना देंगे, ए को हम प्रोटेक्टेड, पब्लिक, डिफॉल्ट, जैसा भी आपके प्रोजेक्ट की रिक्वायरमेंट आप बनाओगे, बट इसे हम प्राइवेट क्यों बना देंगे, because we don't want anyone to change these values and also we want to initialize them to some value, ठीक है। सो एंड ये दोनों ऑब्वियसली प्राइवेट हो जाएंगे उसके बाद, ठीक है। एट्रीब्यूट्स भी तो प्राइवेट बनाओगे, वरना क्या फ़ायदा, आप ऑब्जेक्ट बनाओ, ऑब्जेक्ट डॉट I P कर लो, ख़त्म काम, ठीक है। सो या ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको आज की वीडियो समझ में आई होगी, और अगर आज की वीडियो पसंद आई है, क्योंकि हम हम ऐसे कॉन्सेप्ट्स टच कर रहे हैं जो आपको प्रोजेक्ट्स में काफ़ी हेल्प करेंगे। आप इंडस्ट्री में जाओगे तो सबसे पहले कोड फेंक दिया जाता है कि भाई इसे समझो, तो वो समझने के लिए आपको प्रायर नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। एंड हाँ, इस चैनल पे नए हो पुराने हो, सब्सक्राइब नहीं किया है, फटाक से सब्सक्राइब कर दो। हमारा टारगेट है यार इस साल हमें दस हज़ार सब्सक्राइबर्स हिट करने हैं एनी how, ठीक है। And subscribe to this channel. So बस यही था आज की वीडियो में, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care. And सारी वीडियोस आउट है तो जाके देख सकते हो।